खवर रायबरेली से सामने आ रहे हैं रायबरेली से एक मामला सामने आ रहा हैं जहां सलक दरोगा ने ये वक्त की जम कर लाद घूसों से पिटाई कर दी है जिसमें चंद्रवती के चचेरी भाई सौरफ वा रंजन पुत्रगड विस्राम भी वहां पहुंच गए मारपीट की नौमत देखते हुए सौरफ ने डायलुक सुबारा पर सूशना दे दी मौके पर पहुंचे डायलुक सुबारा ने सिकायत करता सौरफ वा उसके भाई रजन को ही थाने ले आई जहां पर उप निरिक्षयक राम नरायन सरोज ने दोनों भाईयों को लादगूसों से जम कर पीटा जिसमें सौरफ को अंदरोनी चोटे आ गई और वहां गंभीर रूप से घाया लो गया उसे गंभीर होता देख दरोगना ने दोनों भाईयों को कोतवाली से भगा दिया वही रज्जन ने आटो की मदस से उसे अस्पताल पहुँचा है और सौरफ ने बताया कि चचेरी बहन के जमीन पर विपक्षी फर्जी तरीके से कबजा कर रहे थे जहां पर वहां दोनों भाई भी गया हुए थे विवाद होने के सिती में उसने डायलक 112 फर फोन कर सूचना दी तो पुलिस तो वहां पहुची और उल्टा सिकायत करता को ही थाने ले आई जिसमें राम नरायन सरूज ने बिना कोई बात पूछे ही उससे और उसके भाई पर लादखोसों से जम कर पिटाई कर दी अस्पत कंपले में कोतवाल स्याम कुमार पाल ने कहा एक प्रकरन सामने आया है जहां कर रहाता अभी जाच की कारवाई चालू है राइवरेली से समभाद दाता देवराज की रपूर्ट भगी आपका नाम क्या है कहा की निवासी हो इसमें प्रवारा क्या हुआ कौन से घटना हमारे भष्ण फ्रवारा की था अठागी तो उटा दी गई तो हमने कंपलेंगी प्रवन क्या है प्रस्ट ऐस लें कर्क तुम्हारा फैसला होगा कि किसने मारा किया नाम होंका इसारवजकर के नाम हैं तरुम्हारा कि है चेह जर्ब हैं तरुम्हारा fak хотел चर्थ कौन से कहां को तवाली है तुम इस समय कहां पर हो कि परिच्छा है आपका में डेक्टर रनिल कुमार पागवाच मेडिकल अपसर छी माहरा गड़ा कोई मामला यह क्या है एक मामला चार बच्ची पीस मिनट पर आया है है वक्तों में वहें सायट सेने में जर्द बता रहा चोट बता रा है किसी ने उसको मारा है क्या वहला है कई शोटे है इसर कहां पर बाराए बिखा़ अरु पार तान यहांन को मरें